नमस्ते दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक रोचक सवाल पर चर्चा करेंगे, क्या सभी कुत्ते तैर सकते हैं? और उससे पहले अगर आप अपने पिल्ला को डुबकी लगाने सोच रहे हैं तो आपको क्या पता होना चाहिए। चलिए हम इसे एक एक करके समझते हैं। क्या सभी कुत्ते तैर सकते हैं? यह एक आम सवाल है जो कि लोगों के मन में उठता है। हालांकि सच्चाई यह है कि सभी कुत्ते तैर सकते हैं। हमें ध्यान में रखना चाहिए कि कुछ कुत्ते तैरने का आनंद नहीं लेते हैं या यह नहीं सीख पाते हैं, लेकिन यह उनकी क्षमता का सवाल है, न कि उनके जीवन में संघर्ष का। ऐसे कुत्तों की जातियां होती हैं जिन्हें तैरने के लिए विशेषता से पैदा किया गया है, जैसे कि लैब्राडोर रिट्रीवर, पहलवान बॉक्सर और पहाड़ी कुत्ते जैसे। इन जातियों के कुत्ते तैरने के लिए बेहतर तैराकी दिखाते हैं और इसे आसानी से सीख सकते हैं। अपने पिल्ला को डुबकी लगाने से पहले क्या पता होना चाहिए? जब हम अपने पिल्ला को पहली बार पानी में ले जाते हैं, हमें कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान देना चाहिए। सुरक्षा का ध्यान रखें। पहले और सबसे महत्वपूर्ण बात अपने पिल्ले की सुरक्षा है। सुनिश्चित करें कि पानी का गहराई और रवानी उनके लिए सुरक्षित हो और वे पानी में डूबने के लिए तैयार हों। सहायता करें। पिल्ला आपके साथ बहुत डर से जरूर तैरेगा, इसलिए उन्हें सहायता की जरूरत होगी। उन्हें धीरे-धीरे पानी में घसीटें और समर्थन दें ताकि वे डर नहीं खाएं। प्रशंसा करें। जब आपका पिल्ला पानी में डूबता है या तैरता है तो उन्हें प्रशंसा करें और उन्हें प्रोत्साहित करें। यह उन्हें आत्मविश्वास और स्वाभाविक रूप से तैरने की क्षमता विकसित करने में मदद करेगा। संतुलन रखें। ध्यान रखें कि पिल्ला तैरिंग करने में संतुलित रहे और डूबने की कोशिश न करें। उन्हें सही प्रकार से सहारा और समर्थन प्रदान करें ताकि वे स्वतंत्र रूप से डूब सकें। धैर्य रखें। अपने पिल्ले के साथ तैराकी के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज धैर्य है। वे शायद पहली बार ही तैर नहीं पाएंगे, लेकिन उन्हें अपने धैर्य और प्रोत्साहन के माध्यम से अधिक समय दें और उन्हें आराम से बढ़ते जाने दें। विशेष प्रकार के कुत्ते जो तैरने में अविश्वसनीय हैं। जैसा कि हम जानते हैं, कुछ कुत्ते तैरने का काम बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं। इनमें से कुछ विशेष प्रकार के कुत्ते हैं जो तैरने में अविश्वसनीय हैं।
लैब्रेडोर रिट्रीवर, ये कुत्ते तैरने के लिए बहुत प्रसिद्ध हैं और पानी की चमकीली जगहों पर खेलने का आनंद लेते हैं। उनकी पतली पंखुड़ियों और थिन त्वचा उन्हें पानी में आराम से तैरने की क्षमता प्रदान करती है। पहाड़ी कुत्ते पहाड़ी कुत्ते जैसे सेंट बर्नार्ड और न्यूफाउंडलैंड कुत्ते तैरने में बेहद माहिर होते हैं। उनकी बड़ी आकार और मजबूत मांसपेशियां उन्हें पानी में सहजता से तैराकी करने में मदद करती हैं। पहलेवान बॉक्सर बॉक्सर जाति के कुत्ते शारीरिक रूप से ताकतवर होते हैं और उन्हें तैरने का काम भी बहुत पसंद होता है। उनकी स्थिरता। रिट्रीवर्स रिट्रीवर्स जैसे गोल्डन रिट्रीवर और चेसापीक बे कुत्ते तैरने के मामले में प्रशंसनीय हैं। उनका रंग बिरंगा और मोटा फूल वाला अवयव उन्हें पानी में बढ़ी हुई सुधार और उछलने की क्षमता प्रदान करता है। वाटर dogs वाटर dogs जैसे पूडल और इंग्लिश स्प्रिंगर स्पैनियल तैरने के लिए प्रसिद्ध हैं। उनकी कुरलाती हुई बालें और पानी में तैरने के लिए उनकी अद्वितीय क्षमता उन्हें एक शानदार तैराकी अनुभव प्रदान करती है। ग्रे और साइबेरियन हस्की ये जातियां ठंडी जगहों के लिए प्रसिद्ध हैं, लेकिन वे तैरने के लिए भी प्रशंसा योग्य हैं। इनकी गहरी गर्दन, विशाल पैर और मजबूत पंखुड़ियां उन्हें तैरने में मदद करती हैं और उन्हें दयनीय तरीके से तैराकी करने में सक्षम बनाती हैं। लेब्राडूडल लेब्राडूडल कुत्ते लैब्राडोर रिट्रीवर और पूडल की मिश्रित जाति हैं और ये कुत्ते तैरने के मामले में बहुत आगे हैं। उनकी मुलायम और कुरलाती हुई फूल वाली अवयव उन्हें पानी में सरलता से तैरने की क्षमता प्रदान करती हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी आज की वीडियो जहां हमने देखा कि क्या सभी कुत्ते तैर सकते हैं और अपने पिल्ला को डुबकी लगाने से पहले क्या पता होना चाहिए। यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोस को न खोएं। धन्यवाद और मिलते हैं अगली वीडियो में।